हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों, Ghum hai kisikeypyarmain आने वाले एपिसोड की छोटी सी क्लिप आप देख चुके होंगे एंड इसमें आपको दिखाया गया है कि हमारे सम्राट दादा जो हैं बहुत एक साल के बाद जो है चौहान निवास में पहुंच गए हैं एंड सभी घर वालों के आंखों पर एक ऐसी चमक है, एक ऐसी खुशी है जो वो लफ्जों से बयां नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पर पाखी दीदी का मुंह जो है वो इतना तो खुल रखा था पहले से, वो इतना बड़ा हो गया है क्योंकि उन्हें हैरानी हो रही है कि ये बंदा जिसको मैं सोची थी अब आएगा ही नहीं, अचानक से आ कैसे गया है। और ये इसके साथ साथ दोस्तों जो है बहुत सारे ट्विस्ट आपको देखने को मिलने वाले हैं आने वाले एपिसोड में। और जानते हैं कि आखिरकार ये क्या वही मोमेंट है जहां पर पत्रलेखा दीदी पहली बार कुछ गलत कदम उठाते हुए नजर आएगी, यानी कि अपनी लाइफ को खत्म करते हुए नजर आएगी। क्या ऐसा कुछ है? क्योंकि कल से बहुत सारे सवाल आ रहे हैं कि अब पत्रलेखा के जो रिएक्शन थे उसको देखकर तो ये लग रहा है कि उस अंदर से पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो चुकी है एंड वो ऐसा कुछ ड्रामा कर सकती है। इसी के साथ ही विराट की तबीयत अचानक से बहुत खराब हो गई है एंड सई ने अपने पत्नी वाला अधिकार जमाना क्यों शुरू कर दिया है, आइए जानते हैं इन सभी चीजों के बारे में इस एक ही वीडियो में। तो वीडियो होने वाला बहुत इंटरेस्टिंग, तो लास्ट तक जरूर देखिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आने वाले एपिसोड के साथ। तो यहाँ पर आपको बता दूं कि इतनी जल्दी सम्राट घर पर नहीं पहुंचने वाला है, इससे पहले काफी कुछ डिस्कशन सई और विराट के बीच में भी होने वाला है होटल रूम में। यहाँ पर सई और उसके बीच में थोड़े से यहाँ पर मिसअंडरस्टैंडिंग होगी एंड थोड़ा सा आर्ग्यूमेंट हो जाएगा और ये आर्ग्यूमेंट लंबा चलने वाला है फिलहाल। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर सई जो है पाखी के फेवर में बात करने वाली है कि हमें सम्राट दादा को समझाना होगा, चाहे कुछ भी हो जाए, कि पाखी को घर से ना निकाले और उससे डिवोर्स ना लें। ऐसे में विराट और उसके बीच में आर्ग्यूमेंट हो जाएगा क्योंकि विराट को तो ये लगता है कि अपना रिश्ता तो संभाल नहीं पा रही है और दूसरों की बात कर रही है। तो ये सब कुछ आपको देखने को मिलेगा एंड फाइनली उसके बाद जो है सम्राट घर पहुंचने वाला है। और सम्राट घर पहुंचेगा तो ये आते ही ऐसी बात नहीं है कि सम्राट आते ही कह देगा कि मैं डिवोर्स देने आया हूं और मैं जा रहा हूं वापस से, ऐसा नहीं है। यहाँ पर घर वाले बहुत इमोशनल हो जाएंगे एंड स्टार्टिंग के कुछ सेकंड्स मिनट तो आपको वो देखेंगे कि सिर्फ देखे जा रहे हैं, कुछ बोलेंगे भी नहीं, क्योंकि यार कोई एक गुमा हुआ इंसान एक साल बाद लौट कर आ जाए तो रिएक्शन कैसा होगा आप खुद समझ सकते हैं। और यहाँ पर पत्रलेखा जो है वो सिर्फ हैरान होगी, एक शब्द तक नहीं बोलेगी यहाँ पर, क्योंकि अब बारी है सम्राट के बोलने की। और सम्राट एक आर्मी ऑफिसर और सीधी सटीक बात करता है, ये तो हमने लास्ट एपिसोड में भी देख लिया, जहां पर विराट और सई जो है दो दो एपिसोड लगा देते हैं कोई बात को कहने में, और विराट तो पूरा सीरियल अब तक खींच चुका है सिर्फ प्रपोज करने के कारण से। और यहाँ पर आते ही सम्राट ने जो है एक मिनट में कारण बता दिया कि मैं इतने दिन घर पर क्यों नहीं आया था, वो पत्रलेखा किसी और से बात करते हुए सुन लिया था मैंने। तो यहाँ पर सम्राट जो है वो काफी अच्छा रोल निभाते हुए नजर आएगा और आते ही वो है मुद्दे की बात छेड़ देगा और घर वालों को कह देगा कि मैं बाकी को अलग करने आया हूं इस रिश्ते के साथ। और ऐसे में दोस्तों यहाँ पर यह मुद्दा उठने वाला है, लेकिन ज़्यादा कुछ इस पर रिएक्ट नहीं करने वाला है कोई, क्योंकि फिलहाल सभी हैरान हैं और शॉक्ड हैं और खुश हैं कि सम्राट आ गया है। तो ये मुद्दा एक बार उठने वाला है, लेकिन फिर थोड़ा सा दब जाने वाला है, कहानी जाने वाली है सई और विराट की ओर, क्योंकि विराट जो है अब सई से दूर होना चाहता है, सिर्फ इस कारण से क्योंकि सई ने उसे कह दिया था कि हमारा रिश्ता जो है सिर्फ एक डील है और एक फ़र्ज़ के नाते है, इससे कुछ भी एक्सपेक्ट नहीं किया जाना चाहिए विराट सर। और अब विराट भी ठीक सही कर रहा है एकदम, क्योंकि उसे भी लगता है कि अब सिर्फ ये डील ही है तो क्यों ना अलग रहना ही ठीक है। और ऐसे में विराट ने अपने ट्रांसफ़र की बात जो है अपने डीआईजी साहब से कर ली है कि मुझे ट्रांसफ़र चाहिए। और ऐसे में ये बातें सही को भी पता चलने वाली है, इसके बारे में डिटेल में अपडेट दे चुका हूँ आपको, पहले नहीं देखे हैं तो मुझे बता देना, एक और वीडियो बना दूंगा डिटेल में इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में। तो आइए आगे चलते हुए थोड़ा सा यहाँ पर सई और विराट के बीच में बहुत आर्ग्यूमेंट्स होने वाले हैं, जहाँ पर विराट एग्री भी कर लेगा कि हाँ भाई मैंने खुद ने जानबूझकर ये ट्रांसफर की बातें की है क्योंकि मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहता हूँ, मैं नहीं बल्कि तुम मेरे साथ नहीं रहना चाहती हो। और यहाँ पर विराट सारी चीज़ें क्लियर करेगा सई को, और यहाँ पर काफ़ी कुछ होने वाला है जो आपको देखने को मिलेगा। अब इसके बाद दोस्तों सबसे बड़ा ट्विस्ट यहाँ पर यह है कि आखिरकार तबीयत कैसे बिगड़ गई अचानक से विराट की, क्योंकि यहाँ पर विराट जो है घर में इतनी सारी चीज़ें हो रही है, इतने सारे उलटफेर हो गए हैं, तो उसको संभाल पाना थोड़ा मुश्किल है। और ऐसे में विराट की तबीयत यहाँ पर बिगड़ गई है पूरी तरीके से, और विराट किसी को बता नहीं रहा है, लेकिन सई जो है समझ जाने वाली है, जब वो विराट के पास होगी तो वह समझ जाएगी इनकी तबीयत खराब है। और दोनों के बीच में झगड़ा बहुत चल रहा होगा, लेकिन इसके बावजूद सई यहाँ पर अपना पत्नी धर्म निभाने वाली है, अधिकार निभाने वाली है, और यहाँ पर विराट की सेवा करने वाली है, उसे गर्म पट्टी ठंडी पट्टी जो भी करने वाली है वो करेगी। विराट उसे मना करने का करें करने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम्हें कोई पत्नी धर्म निभाने की ज़रूरत नहीं है, मैं अपने आप खुद को संभाल सकता हूँ जैसा पहले संभालता था, और मेरी आई मुझे संभाल लेगी। यहाँ पर सई नहीं मानने वाली है और काफ़ी सेवा करने वाली है विराट की। एंड दोनों के बीच में जो आर्ग्यूमेंट्स है ये उस लेवल के नहीं होने वाले कि आपको परेशान कर दे, ये आपको एंटरटेन ही करने वाले हैं, क्योंकि दोनों के बीच की फाइट जरूर है लेकिन इतनी भी डार्क नहीं है। तो ऐसे में दोस्तों ये सीन तो आपको देखने को मिल रहा है। अब सबसे बड़ा सवाल दोस्तों लोगों के मन में ये है कि क्या पत्रलेखा यहाँ पर कुछ बड़ा ड्रामा करने वाली है? तो ऐसे में दोस्तों आपको बता दूं कि जो सीन है जिसके बारे में बहुत लंबे टाइम से चर्चाएं चल रही है लोगों के बीच में, आप लोगों को मैं बहुत बार बता चुका हूं इस बारे में, एंड काफ़ी डिटेल में भी एक वीडियो में हमने इसके बारे में बात की थी कि पत्रलेखा गलत कदम तो उठाएगी सीरियल के अंदर, लेकिन वो टाइम क्या अब आ चुका है सीरियल के अंदर? क्या सम्राट के आने के बाद ही वो डिवोर्स की बात को लेकर अपने आप की ज़िंदगी को ख़त्म करना चाहती है? तो दोस्तों मैं आपको सीधे शब्दों में एक ही शब्द में क्लियर कर देता हूं कि नहीं, फिलहाल ये सीन नहीं होने वाला है। तो ऐसे में दोस्तों ये थे आपके सवालों के जवाब एंड आने वाले एपिसोड की अपडेट डिटेल में। और I think आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि आने वाले एपिसोड की लगातार अपडेट मैं यहाँ पर आपको पहुंचाता रहूंगा। कोई भी सवाल है सीधे instagram पर शेयर कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं अगले वीडियो के साथ फिर से लौटूंगा, जब तक के लिए thank you दोस्तों।